Sarson da saag और मक्के दी रोटी का मेरे ब्लड ग्लूकोज पर क्या प्रभाव पड़ता है, फाइबर के क्या मेडिकल बेनिफिट्स होते हैं, and last but not least fibre को हम अपनी डाइट में कैसे इंक्लूड कर सकते हैं। Hello and welcome to Nourishing Kaka. अब हमारे देश में एक छोटी लेकिन एक बहुत ही खूबसूरत स्टेट है पंजाब, और इस स्टेट का साइज छोटा होने के बावजूद यहाँ जो लोग बसते हैं वे बड़े दिल वाले होते हैं और उनके काम भी बड़े लेवल पर ही होते हैं। जब वे सलवार बनाते हैं तो पटियाला सलवार जैसी लंबी चौड़ी सलवार बनाते हैं। जब वे दारू पीते हैं तो लिटिल लिटिल नहीं पीते, पटियाला पैक पीते हैं। और जब वे अपने खेतों में फसलें उगाते हैं तो माशाअल्लाह इतनी उगाते हैं कि अक्सर उन्हें प्रॉपरली स्टोरेज करने के लिए वेयर हाउसेज भी अवेलेबल नहीं होते। और इस पंजाब स्टेट की खूबसूरती ठंड के दिनों में कुछ अलग ही होती है। आप किसी भी गांव से निकल जाइए, आपको सड़क के दोनों तरफ हरे भरे खेत ही दिखाई देंगे। कहीं गेहूं के खेत तो कहीं सरसों के तो कहीं वेजिटेबल्स के। इन्हीं रोड्स पर यदि आप शाम को पाँच बजे के आसपास घूम रहे होंगे तो आप कई किसान भाइयों को अपने खेतों से लौटता हुआ पाएंगे। पूरे दिन का खेती किसानी का काम खत्म करके कुछ किसान भाई साइकिल पर आ रहे होंगे तो कुछ मोटर बाइक्स पर, तो कुछ स्कूटर्स पर और कुछ ट्रैक्टर्स पर। लेकिन इन सब के बीच में एक चीज कॉमन होगी, इनमें से अधिकतर व्हीकल्स के पीछे हरी सब्जियों का एक बंडल बंधा हुआ होगा और उस बंडल में जो सबसे प्रोमिनेंट वेजिटेबल होगी वो होगी सरसों। सरसों एक विंटर क्रॉप है और जैसा कि मैंने पहले भी कहा, ठंड के दिनों में पंजाब के लगभग हर कोने में इस फसल की खूबसूरती बिखरी हुई होती है। और जब आप ये सीन देखते हैं तो उसके बाद अगला सीन इमेजिन करने में आपको कोई खास परेशानी नहीं होती। आप इस बात का अंदाज़ा आसानी से लगा सकते हैं कि अब ये किसान भाई अपने घर पे जाएगा और जब तक ये हाथ पांव साफ करेगा, नहाएगा धोएगा, तब तक उसकी माँ ये सरसों की सब्जी साफ कर देगी और उसके थोड़ी देर के बाद ही उसकी बीवी उस सरसों को एक बेहतरीन साग में बदल देगी और उसके साथ ही साथ मक्के की कुछ ताज़ी ताज़ी रोटियां भी सेंक देगी और उनके ऊपर इतना मक्खन लगा देगी कि उसको देखकर ही आपका वज़न एक दो किलो बढ़ जाए। ये सब सीन्स मेरे लिए इमेजिन करना इसलिए पॉसिबल है क्योंकि मैं पंजाब के गांव में ऐसे ही कई किसान भाइयों के घर कई बार मेहमान रह चुका हूं और इन किसान भाइयों की फैमिली की तीन आदतें होती हैं। पहली तो वो मक्खन का उपयोग करते वक्त उसकी क्वांटिटी पर कोई ध्यान नहीं देते।
दूसरी, अपने गेस्ट को फूड सर्व करते वक्त बटर की क्वांटिटी या घी की क्वांटिटी थोड़ी और बढ़ा देते हैं। और तीसरी कि वे जनरली किचन में बैठकर ही खाना खाते हैं। इसके भी एक दो फायदे होते हैं। पहला तो ये कि चूल्हे की गर्मी आपको पंजाब की ठंड से कुछ हद तक बचाती है, और दूसरा ये कि आपको मक्के की रोटी एकदम फ्रेश अवेलेबल होती है, directly from the tawa to your plate. और जैसा कि आप जानते हैं कि यदि मक्के की रोटी ठंडी हो तो फिर वो रोटी कम और एक पीस ऑफ लेदर ज्यादा महसूस होती है। और इस खूबसूरत स्टेट के ऐसे ही कई रूरल किचन्स में बैठकर पंजाब के इन बड़े दिल वाले किसान भाइयों की हॉस्पिटैलिटी की वजह से ही मैं आज भी सरसों दा साग का एक बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मुझे सरसों या मस्टर्ड ग्रीन्स का अर्थी फ्लेवर पसंद है, उनकी जो थोड़ी सी माइल्ड बिटरनेस होती है वो पसंद है। इसके अलावा उन्हें खाने के बाद आपके टेस्ट बड्स को जो मस्टर्ड या राई का स्पाइसी किक मिलता है वो भी मुझे पसंद है। कभी राई या मस्टर्ड की स्पाइसीनेस आपके पूरे मुंह में एक हल्की सी हीट स्प्रेड कर देती है, तो कभी असली घी की स्मूथनेस आपके सेंसेस को सैचुरेट कर देती है। और इसी हेवनली टेस्ट को एंजॉय करने के लिए मैंने कुछ दिन पहले एक बार फिर से सरसों का साग बनाया था, लेकिन इस बार उसको बनाने का एक कारण ये भी था कि उसे खाकर मैं उसके ब्लड Glucose impact को जानना समझना चाहता था। तो उस दिन मैंने इसे खाना शुरू किया था सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर, और उस वक्त मेरा बेसलाइन ब्लड ग्लूकोज था 62 या बासठ। और उसके लगभग एक घंटे के बाद जब मैंने ब्लड ग्लूकोज की हाईएस्ट रीडिंग नोट की तो वो थी 125 या 125 मिलीग्राम्स पर डेसीलीटर। अब ये जो ब्लड ग्लूकोज का जंप था वो बेसिकली मक्के की रोटी की वजह से था, क्योंकि सरसों दा साग में जो कुछ भी मिला होता है वो तो सिर्फ ग्लाइसेमिक लोड को कम करने वाला ही होता है, बढ़ाने वाला नहीं होता। उसमें या तो हरी सब्जियां होती हैं या फिर डेयरी क्रीम या फिर मक्खन या घी। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये सब चीज़ें हमारे ब्लड ग्लूकोज में आने वाले जंप को कम कर देती हैं। और सरसों का साग से जो सबसे खास चीज़ हमें प्राप्त होती है वो है फाइबर या डाइटरी फाइबर। अब हमारे देश में अधिकतर लोग फाइबर को बॉवेल मूवमेंट्स के साथ एसोसिएट करते हैं। अधिकतर लोग सोचते हैं कि फाइबर एक नेचुरल बल्किंग एजेंट है जो उनके वेस्ट प्रोडक्ट्स को डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से बाहर निकालने में मदद करता है, जो उन्हें कॉन्स्टिपेशन या कब्ज जैसी मुसीबतों से राहत दिलाता है। लेकिन लेटेस्ट scientific studies हमें साफ-साफ बताती हैं कि ये तो फाइबर का एक बहुत ही छोटा सा काम है। फाइबर इसके अलावा हमारी बॉडी में और बहुत कुछ करता है और कई महत्वपूर्ण कार्य करता है। सबसे पहला काम तो यही है कि ये हमारी वेट मैनेजमेंट में मदद करता है।
जिन फूड प्रोडक्ट्स में फाइबर होता है या फाइबर ज़्यादा होता है, उन्हें हम कुछ ज़्यादा, हमें कुछ ज़्यादा चबाने की ज़रूरत पड़ती है और उन्हें डाइजेस्ट करने में भी हमें कुछ ज़्यादा समय लगता है और इसकी वजह से ही हमें अपना पेट लंबे समय तक भरा हुआ लगता है और फिर हमें बार बार भूख नहीं सताती। और इसीलिए जब किसी फूड प्रोडक्ट में फाइबर काफ़ी मात्रा में मौजूद होता है तो वो फूड प्रोडक्ट हमें काफ़ी फीलिंग सेटिस्फाइंग महसूस होता है। उसे खाने के बाद हम संतुष्ट फील करते हैं और इसके चलते हमें फिर से कुछ और खाने की इच्छा नहीं होती। इसके अलावा सॉल्यूबल फाइबर हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में लंबे समय तक मौजूद रहता है और इसके चलते वो उस मील में मौजूद शुगर के एब्जॉर्प्शन को, एब्जॉर्प्शन की स्पीड को कम कर देता है और इसकी वजह से हमारा ब्लड ग्लूकोज लेवल ज्यादा समय तक स्टेबल बना रहता है। फाइबर हमारी कैंसर की रिस्क में भी कमी करता है। कई स्टडीज बताती हैं कि जब हम काफी मात्रा में होल ग्रेन्स, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स खाते हैं तो उनमें पाए जाने वाला फाइबर हमारी कोलोरेक्टल कैंसर की रिस्क को कम कर देता है। इसके अलावा यह हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को लगातार हेल्दी बनाए रखता है। जैसा कि आप जानते हैं, फाइबर बेसिकली एक कार्बोहाइड्रेट है, लेकिन ये एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है और रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट से इसका स्ट्रक्चर अलग होता है। फाइबर को डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से गुजरते समय किसी ब्रेकडाउन का सामना नहीं करना पड़ता और वो लार्ज इंटेस्टाइन तक इंटैक्ट पहुंच जाता है। और जब वो वहां पहुंचता है तो वहां हमारे गट माइक्रोबायोटा इस फाइबर को प्रोसेस करके उससे पोस्टबायोटिक्स या शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स बनाते हैं, जिनका हमारी हेल्थ को कई लेवल्स पर सपोर्ट मिलता है। अगर मुझे मौका मिले तो मैं दिन भर फाइबर के गुणों के बारे में चर्चा कर सकता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि आप ऑलरेडी समझ गए होंगे कि फाइबर हमारी सेहत के लिए कितना ज़रूरी है। और सरसों दा साग फाइबर प्राप्त करने का एक बहुत ही स्टाइलिश और टेस्टी और आसान तरीका है। अब ये एक स्टाइलिश और टेस्टी और आसान तरीका तो है, लेकिन सरसों एक सीजनल क्रॉप है, तो इसीलिए आप यदि अप्रैल से अक्टूबर तक इस डिश को बनाना चाहते हैं तो वहां आपको परेशानी होगी और उस हालत में आप किसी अन्य ग्रीन लीफी वेजिटेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं और नेचुरली उसका टेस्ट सरसों दा साग जैसा तो नहीं ही होगा, लेकिन आपको टॉप क्वालिटी वेजिटेबल फाइबर जरूर मिल जाएगा। यदि आपके पास ये वेजिटेबल्स भी अवेलेबल नहीं है तो आप अपनी डाइट में फाइबर की मात्रा बढ़ाने के लिए मेरी डाइटरी फाइबर टूल किट का इस्तेमाल कर सकते हैं।
इस टूल किट में फाइबर इंटेक बढ़ाने के चार तरीके हैं। पहला तरीका है कि लंच या डिनर में छिलके वाली दाल या सब्जियों की मात्रा बढ़ाएं। दूसरा तरीका है लंच और डिनर के पहले फ्लैक्सीड टी लें या लंच और डिनर की रेसिपीज में फ्लैक्सीड, जिसे हमारे देश में जवस या अलसी कहा जाता है, उसे इंक्लूड करने की कोशिश करें। तीसरा तरीका है लंच और डिनर के पहले सीलियम हस्क लें। चौथा तरीका है अपनी रोटियों में व्हीट ब्रैन या चोकर को मिलाएं। चोकर आपको अपने अड़ोस पड़ोस की आटा चक्की से आराम से मिल सकता है और अक्सर आपको फ्री में मिल सकता है, क्योंकि आटा चक्की चलाने वाले लोग अक्सर इसे फेंक देते हैं। यदि आपको वो फ्री में न मिले तो आप उसे आटा चक्की वाले से या बाजार से पैसे देके भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा कई लोग सीलियम हस्क को भी रोटी के आटे में मिलाते हैं। इन सब तरीकों से आप अपनी डाइट में डाइटरी फाइबर की मात्रा बढ़ा सकते हैं। और अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन के अनुसार आपको कम से कम 30 ग्राम डाइटरी फाइबर एक दिन में खाना चाहिए। और scientific studies में पाया गया है कि 90% लोग इस रिकमेंडेड क्वांटिटी से कम फाइबर खाते हैं। तो इन द एंड आप भी सरसों दा साग बनाइए, मस्टर्ड ग्रीन्स की, सरसों की माइल्ड स्पाइसीनेस का मज़ा लीजिए, राई की माइल्ड हीट को फील कीजिए और साथ ही साथ अपने शरीर को भारी मात्रा में डाइटरी फाइबर सप्लाई कीजिए। और यदि कभी आपको ठंड के दिनों में पंजाब जाने का कोई मौका मिले तो पंजाब जाइए, पंजाब के गांवों में जाइए और वहां जाने के बाद किसी किसान भाई से अगर आप पाँच दस मिनट भी बात कर लेते हैं तो ये पक्का मानिए कि वो आपको रात के खाने पर इनवाइट कर लेगा। और अक्सर उस डिनर में सरसों दा साग और मक्के दी रोटी होगी। और तब आपको समझ में आएगा कि जहां मेहमान नवाजी का सवाल आता है तो हमारे देश के गांव में रहने वाले लोगों की बराबरी कोई नहीं कर सकता। अंत में एक बात और, आज की तारीख में हमारे देश में ऐसे करोड़ों लोग हैं जो diabetes, cardiovascular problems, insulin resistance या लिवर इश्यूज से परेशान हैं और इनमें से कई लोगों के पास इस तरह की क्रॉनिक बीमारियों का इलाज करने के लिए सफिशिएंट रिसोर्सेज नहीं हैं। दवाइयां महंगी हैं, इंसुलिन का डोज सस्ता नहीं होता, डॉक्टर्स की संख्या कम है और नंबर ऑफ पेशेंट्स बहुत ज़्यादा। करोड़ों लोगों के पास ब्लड ग्लूकोज लेवल्स चेक करने के साधन ही नहीं हैं और इन सब के चलते कई अनफॉर्चुनेट लोगों की blood sugar की समस्या दिन ब दिन विकृत होती जाती है और एट द सेम टाइम उनके शरीर में अन्य क्रॉनिक डिसीजेस का फैलाव भी बढ़ता जाता है। तो यदि आपको लगता है कि ये वीडियो आपके जान पहचान के किसी व्यक्ति के काम आ सकता है और उसकी प्री डायबिटीज़ या डायबिटीज़ या किसी अन्य क्रॉनिक डिसीज को कम करने में मददगार साबित हो सकता है, तो मैं आपसे अर्ज करूंगा कि आप इस वीडियो को उस व्यक्ति तक पहुंचाएं। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अपने वीडियोस में कभी भी लाइक या शेयर या सब्सक्राइब करने के बारे में कोई बात नहीं कहता, लेकिन डाइटरी फाइबर बढ़ाने के जो तरीके मैंने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं वे या तो ज़ीरो कॉस्ट तरीके हैं या फिर कुछ ऐसे तरीके हैं जिनमें कोई ज़्यादा पैसा नहीं लगता। और कोई ऐसा व्यक्ति भी जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज की तंगी से परेशान है, अपनी लाइफस्टाइल में छोटे से बदलाव लाकर डाइटरी फाइबर की मात्रा बढ़ाकर अपनी diabetes, cardiovascular problems, liver issues, kidney problems और इनसे जुड़ी अन्य कई क्रॉनिक डिसीजेस पर कुछ बेहतर कंट्रोल पा सकता है। सिर्फ डाइटरी फाइबर बढ़ाने से ही ये समस्याएं जड़ से खत्म नहीं हो जाएंगी, लेकिन उस व्यक्ति को उन समस्याओं पर कुछ बेहतर कंट्रोल प्राप्त हो जाएगा। और इसीलिए यदि इस तरह के व्यक्ति को डाइटरी फाइबर बढ़ाने की ये जीरो कॉस्ट तरीके अवेलेबल हो सकें तो ये उसके लिए उन बीमारियों को फेस करने में काफ़ी सहायक हो सकते हैं। मैं अपने सीमित ज्ञान के आधार पर वीडियोस बना सकता हूं, लेकिन उन्हें दुनिया के हर ज़रूरतमंद व्यक्ति तक अकेले नहीं पहुंचा सकता। मुझे उसके लिए आपकी ज़रूरत है। और इसीलिए यदि आपको लगता है कि ये वीडियो आपके जान पहचान के किसी व्यक्ति के काम आ सकता है, तो कोशिश करें कि ये जानकारी उस डिजर्विंग व्यक्ति तक पहुंचे। If you feel that someone in your social network can benefit from this kind of information, then I would request you to please take this video up to them. Your very simple act of sharing a vital information about some zero cost tools might be extremely helpful to someone lacking resources to deal with these kind of chronic diseases. Thank you.